नमस्कार, centre for ambition की इस सीरीज में concepts in general studies by Bajpai sir में आप सभी लोगों का स्वागत है और साथ साथ धन्यवाद भी है कि आप इस सीरीज को बहुत अच्छा रिस्पांस दे रहे हैं। इसी क्रम में जो अगला प्रश्न आज आपसे डॉक्टर Bajpai sir डिस्कस करेंगे वो ये करेंगे कि चाइना के जब भी एग्रेशन की बात होती है तब कुछ टर्म्स आते हैं जैसे कि कैबेज स्ट्रैटेजी या salami slicing और wolf warrior diplomacy. ये तीन कॉन्सेप्ट हैं, कैबेज स्ट्रैटेजी, salami slicing और wolf warrior diplomacy. इस पर डॉक्टर Bajpai सर आज आपसे विस्तार से चर्चा करेंगे और कॉन्सेप्ट क्लियर करेंगे आपके। धन्यवाद।
मैं पहले छोटे से ही शुरुआत करूँगा, कैबेज की बात करते हैं। कैबेज का मतलब है यहाँ पे बंद गोभी। बंद गोभी में लेयर होती है ना, उसी तरह से स्ट्रेटजी में किसी चीज़ की लेयर है, इसलिए इसका नाम पड़ा कैबेज स्ट्रेटजी। मैं बताता हूँ कहाँ से आया टर्म ये। एक्चुअली ये टर्म है साउथ चाइना सी से। साउथ चाइना सी में चीन ने उसके 90% हिस्से पर अपना दावा जता दिया है और इस दावे को जताने के लिए उसने एक लाइन का नाम सुना होगा, चर्चा में रहता है, नाइन डैश लाइन। वो कोई लाइन वहाँ पे नहीं है, वो मैप पे दिखाए हैं, नाइन डैश बिंदु बने हुए हैं, उनको जोड़ती हुई लाइन है। वो कहता है जो इस लाइन के अंदर आ रहा है वो मेरा है। अब यहाँ दिक्कत क्या है? यहाँ दिक्कत ये है कि जो किनारे और देश हैं, ताइवान, वियतनाम, मलेशिया, फिलीपींस और ब्रुनेई, इनके साथ चीन का झगड़ा बना हुआ है, क्योंकि यूनाइटेड नेशंस के उन्नीस सौ नाइनटीन एटी टू के लॉ में, जिसे लॉ ऑफ सी कहते हैं, ये लिखा है कि प्रत्येक देश को अपने समुद्री तट से 200 नॉटिकल माइल्स तक EEZ होगा, एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन होगा। अब वो इस, अगर ये नापते हैं 200 नॉटिकल माइल ये देश जिनका मैंने नाम लिया, तो वो नाइन डैश लाइन के अंदर जाता है, जिसको चीन मान्यता नहीं प्रदान करता। अब वहाँ पर क्या है कि दोनों तरफ के बोट्स और नावल शिप्स वहाँ गश्त लगाते हैं और बड़ी टेंस सिचुएशन बनी रहती है वहाँ पर। चाइना ने क्या किया कि वहाँ पर जैसे स्प्रेटली आइलैंड है, अब उन आइलैंड पे कब्जा करने के लिए वो ऐसी स्ट्रेटजी अपनाता है कि छोटे-छोटे देश चीन की स्ट्रेटजी को भेद न कर सकें। तो क्या करता है, जैसे कोई आइलैंड कल्पना कीजिए आप, स्प्रेटली आइलैंड, ये सबसे अंदर वो क्या करेगा, अपने लगा देगा आ, मछली पकड़ने वाली नौकाएँ।
फिशिंग बोट्स, एक लेयर हो गई। अब आप कैबेज फूल जो बंद गोभी है उसको याद करिए, एक लेयर हो गई, उसके ऊपर के लेयर में लगा देगा वो को जो उसका जिसे कोस्ट गार्ड की शिप्स को लगा देगा। दूसरी लेयर हो गई, तीसरी लेयर में अपनी मेन आर्मी को तैनात कर देगा। यानी कि अब कोई भी आदमी ये जो इन कंट्री की नौसेना को अगर उस द्वीप तक पहुंचना है तो तीन जगह उसे लड़ना पड़ेगा। तो वो कैबेज की तरह लेयर बनाता है डिफेंस की, इसीलिए इसका नाम कैबेज स्ट्रेटजी पड़ गया है। और ये वर्तमान समय में साउथ चाइना सी के कॉन्टेक्स्ट में चर्चा में है। दूसरा जो आपने बताया वो wolf warrior diplomacy. वोल्फ का मतलब भेड़िया जिसे हम लोग जानते हैं उससे है। एक्चुअली ये जो टर्म आया ये 2014 के बाद जब से ये नए राष्ट्रपति आए जी जिनपिंग जो है, इनके कार्यकाल में आए। इनके कार्यकाल में इन्होंने क्या किया कि अपने जो डिप्लोमेट्स हैं उनको ये समझाया कि चीन के इंटरेस्ट की अगर आप बात आए तो अब डिप्लोमेटिक कर्टसी की बात नहीं करना है, आप अग्रेसिव होकर अपनी बात रखना है। जैसे यूनाइटेड नेशंस सिक्योरिटी काउंसिल है, या कहीं बायलैटरल नेगोशिएशंस हैं, या ह्यूमन राइट काउंसिल है, वहाँ जब इनको डिप्लोमेट्स मतलब चाइना की कभी कोई कमी नहीं मानते, अग्रेसिव होकर दूसरे पे आरोप लगाते हैं, तो उसको कहा गया, इस एग्रेसिव नेशनलिज्म को कहा गया wolf warrior diplomacy. एक्चुअली ये जो नाम आया, ये वोल्फ वॉरियर जो है एक फिल्म बनी थी इसके पहले जो है चाइना में, वहाँ उस फिल्म में क्या दिखाया गया था कि चीन के कुछ लोगों को बंधक बना लिया गया दूसरे देश में, और यहाँ से फिर चीन के लोग जाते हैं और पूरी बहादुरी के साथ उनको वहाँ से निकाल के लाते हैं। इसलिए इस तरह की एग्रेसिव पॉलिसी का नाम उसी फिल्म के नाम से wolf warrior diplomacy कर दिया गया। चीन की आक्रामकता या डिप्लोमेटिक आक्रमणशीलता को दर्शाता है यह टर्म। जो लास्ट टर्म है वो है salami slicing. salami slicing जो है वो चीन की दूसरे देशों की जमीन पर कब्जा करने की स्ट्रेटजी से संबंधित है। जो चीन है या उसके इतिहास में ये बात निहित है कि जमीन को लेकर, टेरिटोरी को लेकर वो बहुत अधिक संवेदनशील है। और ये ऐसा देश है कि इसके चौदह पड़ोसी हैं और चौदह पड़ोसियों में से ऐसा कोई पड़ोसी नहीं है जिसके साथ चीन का सीमा विवाद ना रहा हो। कुछ का समाधान जोर जबरदस्ती से कर लिया है, कुछ का समाधान नहीं कर पाया है। ये क्या करता है salami slicing में कि जब समाधान नहीं कर पाना है, इसको जमीन कब्जाना है दूसरे की, तो पहले वो क्या करेगा, थोड़े से हिस्से पे कब्जा कर लेगा, एक किलोमीटर अंदर चला गया।
और फिर उस पर चुप बैठ जाएगा। धीरे धीरे क्या होगा, लोग भूल जाएंगे, अरे छोड़ो एक किलोमीटर है, विवाद बड़ा देश है, विवाद कौन करे। जब वो एक किलोमीटर में कब्जा करके फिर कहेगा वो कि भाई अब ए, ए, दूसरे संबंधों को सामान्य बना लिया जाए, साल दो साल बाद फिर नॉर्मल हो जाएगा, वो बात गई। फिर अगले आठ दस साल बाद फिर दो किलोमीटर अंदर घुस गया। भारत के साथ ये टर्म बहुत इंपॉर्टेंट है चीन की नीति में, क्योंकि वो जो line of actual control Ladakh, eastern Ladakh में जो कर रहा है वो सला, salami slicing का ही पार्ट है। चीन क्या कह रहा है कि थोड़ा अंदर घुसाया, दस जगह पर बातचीत हुई, पांच जगह से बाहर चला गया, लेकिन पांच जगह बैठा हुआ है, बोला हाँ समझौता हो रहा है। अब वो कह रहा है कि भाई अरे ये मुद्दा इतना इम्पोर्टेंट नहीं है, आप आर्थिक टेक्नोलॉजी और दूसरे मामलों में हम अपने संबंधों को सामान्य कर लें। लेकिन भारत उसकी कूटनीति को समझता है, salami slicing को हमें भी जानना चाहिए। तो भारत ने क्यों ये शर्त रखी है कि जब तक सीमा विवाद में चीन सभी जगहों से वापस नहीं चला जाता, जो अप्रैल 2020 में स्थित थी, स्टेटस क्यो था जो उस समय, तब तक हम किसी अन्य क्षेत्र में भी चीन के साथ संबंधों को सामान्य नहीं बनाएंगे। तो हम संक्षेप में कह सकते हैं ये धीरे धीरे टुकड़ों में, स्लाइसिंग का मतलब यही है, सलामी salami slicing का मतलब यही है, टुकड़ों में धीरे, उसे जल्दी नहीं है, धीरे धीरे टुकड़ों में वो दूसरों की ज़मीन पे कब्जा करता है, फिर नॉर्मल होने देता है, फिर कब्जा करता है। तो उसको दूसरों की ज़मीन हथियाने की जो स्ट्रेटजी है, ग्रेजुअली धीरे धीरे टुकड़ों में, इसको salami slicing के नाम से जाना जाता है। मैं समझता हूँ कि ये कॉन्सेप्ट आपको क्लियर होगा। मैं ये भी आज ये कहना चाहूँगा आपको कि अगर आपको इनमें कोई क्वेश्चन हो, कोई बात ना समझ हो और आपको लगता हो कि इसमें ये चीज़ और जोड़ी जा सकती है, तो आप कमेंट बॉक्स में जाके कर सकते हैं। इसके अलावा दूसरा ऑफर ये है आपको कि और कोई कॉन्सेप्ट इस तरह का जो आपको कॉन्सेप्ट को समझने में दिक्कत हो रही हो, तो उस कमेंट को भी, उस कॉन्सेप्ट को भी लिख के हमसे पूछ सकते हैं, हम उसको रिस्पॉन्ड करेंगे। Thank you.